सो हाय Fragistan फैमिली, कैसे हो आप सभी? And I hope you all are really doing good. मैं हूं FBL and स्वागत है आप सभी का Fragistan के एक और नई वीडियो में। सो अपने इंडिया में सर्दी का सीज़न शुरू हो गया। सर्दी के साथ साथ एक और सीज़न आता है, वो है शादियों का सीज़न। एंड बहुत से लोगों के माइंड में आता होगा कि शादी के मोमेंट में कौन सी ऐसी फ्रेग्रेंसेज है जो लगानी चाहिए, क्योंकि शादी एक ऐसा ओकेजन है जहाँ पे ढेर सारे फैमिली एंड फ्रेंड्स गैदर होते हैं एंड आप हमेशा चाहोगे कि आप विथस्टैंड करो, आप आउटस्टैंड करो एंड नोटिसिंग हो, अच्छे महको, अच्छे दिखो। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक चीज़ के बारे में ज़रूर बोलना चाहूँगा कि मैं बहुत ही ज़्यादा कैटेगरी पे फ्रेग्रेंसेज की बिलीव नहीं करता हूँ। मैंने देखा है कि लोग शादी की अलग सेंट, बर्थडे की अलग सेंट, गेट टुगेदर की अलग सेंट, रिकमेंडेशन बहुत सारे हैं। मेरा बिलीफ ये है कि सब कैटेगरीज पे मैं बिलीव नहीं करता हूँ। फ्रेग्रेंसेज अगर देखिए, शादी हुई, बर्थडे हो गया या पार्टी हो गई या क्लबिंग हो गई, ये सारे ओकेजन्स की एक ही टाइप की फ्रेग्रेंसेज होती हैं। अब आप ऑफिस जा रहे हो, मीटिंग में जा रहे हो, क्लाइंट से मिलने जा रहे हो, ये सारी की एक अलग कैटेगरी होती है। एंड आप मूवी देखने जा रहे हो, आप डिनर डेट पे जा रहे हो, अपनी वाइफ के साथ कहीं पे भी जा रहे हो, इस सारी कैटेगरी की एक अलग सेंट हो गई। बट इसकी सब कैटेगरी से मैं बिलीव नहीं करता हूं कि आप पार्टिकुलरली बर्थडे के लिए अलग, पार्टिकुलरली वेडिंग के लिए अलग। सो मैं आज जो भी रिव्यू करने जा रहा हूं, आप इसको बेस्ट वेडिंग सेंट्स भी समझ सकते हो, आप उसको बेस्ट पार्टी सेंट्स भी समझ सकते हो, आप उसको बेस्ट कैजुअल आउटिंग सेंट भी समझ सकते हो, बर्थडे सेंट भी समझ सकते हो, या आप बेस्ट क्लबिंग सेंट्स भी समझ सकते हो उसको। सो ये एक कैटेगरी है जिसपे मैं बिलीव करता हूं। सो चलिए वीडियो को इसी के साथ साथ शुरू करते हैं। शादी हो, पार्टी हो, क्लबिंग हो, आउटिंग हो, कहीं पे भी हो, आप हमेशा चाहते हो कि आप वेल ड्रेस्ड रहो, आप सबसे ज्यादा अच्छे दिखो। तो सबसे ज्यादा अच्छे के दिखने के साथ साथ सबसे ज्यादा अच्छा महकना भी जरूरी है। एंड डेफिनेटली उस ओकेजन के लिए सबसे पहली फ्रेग्रेंस जो मेरे माइंड में आती है, वो मैं हमेशा बाइज्ड हूं एंड मोस्टली ये हमेशा मेरे दिमाग में नंबर 1 पे आती रहेगी, वो है जीन पॉल गुटियर का Ultra Male. So this is how the box of Jean Paul Gaultier Ultra Male looks like. एक टिन का कैन है, एल्यूमिनियम का, बहुत ही जबरदस्त एंड यूनिक इनकी प्रेजेंटेशन रहती है। नीचे बैच कोड वगैरह रहता है। So this is how the boxing looks like. नीचे से ये बॉक्स ओपन होता है। सो चलिए डायरेक्टली फ्रेग्रेंस के बारे में बात करेंगे। सो ये रही बॉटल, काफ़ी यूनिक बॉटल है एंड मुझे one of the most unique बॉटलों में से लगती है ये फ्रेग्रेंस की scent. So this is Jean Paul Gaultier's Ultra Male and ये फ्रेग्रेंस कॉम्प्लीमेंट का बादशाह है। <laughs> एक चीज़ बताऊं, मैंने लिटरली इस फ्रेग्रेंस को मैंने इतना दूर रखा है, 1 फीट के आसपास की दूरी है, एंड लिटरली मुझे इतना ज़्यादा प्रोजेक्ट करता ये मिल रहा है ना, जबकि इसको एक भी स्प्रे नहीं किया है मैंने। This is beast, this is beast. तो चलिए फटाफट से इस फ्रेग्रेंस के बारे में बात करते हैं। तो ये है जीन पॉल गोटियर का अल्ट्रा मेल एंड ये फ्रेग्रेंस बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट गेटर है, बहुत ही ज़्यादा रिएक्शंस मिले हैं इस फ्रेग्रेंसेस को एंड ये मेरे हिसाब से मेरे लिस्ट में नंबर 1 पे आता है। नोट्स की बात करें तो इसमें lavender, pear, bergamot, lemon, patchouli, fruity है, एरोमेटिक है, आखिरी में आपको एम्बर भी जरा जरा देखने को मिलेगा लैवेंडर के साथ। बहुत जबरदस्त फ्रेग्रेंस है, स्वीट है। एंड अगर मैं शॉर्ट में कहूँ, इतने इंग्रेडिएंट्स के बारे में सोचने की जरूरत नहीं है। शॉर्ट में बताऊँ, ये अगर आपने बबल गम इससे पहले ट्राई किया होगा, ये हूबहू स्वीट बबल गम जैसा महकता है। एंड बबल गम भी बहुत ही ज्यादा अपीलिंग, जब आप इसको महकोगे ना आपको बबल गम महकेगा एंड साथ ही साथ इसमें एक ऐसा अरोमा है ना जो आपको अट्रैक्ट करेगा। लिटरली मैंने Jpgultramale को जब फर्स्ट टाइम लाइफ में महका था ना, I was in a mall and मैं लिटरली वो जिन्होंने ये लगाया था मैं उनको फॉलो करने लगा, पीछे पीछे चलने लगा। वो आगे आगे जा रहे थे, मैं पीछे पीछे चल रहा था इस फ्रेग्रेंस को महक के। उन्होंने फिर मैंने उनको रोक के इस फ्रेग्रेंस के बारे में पूछा, उन्होंने कौन सी फ्रेग्रेंस लगाई है, तो उन्होंने मुझे बताया था JPG Ultramale. Internet पे उस जमाने में इसकी बहुत ही ज्यादा तारीफ चलती थी एंड मैंने उसी पल मुझसे रहा नहीं गया, फिर मैंने अपनी फर्स्ट बॉटल ली थी JPG Ultramale की। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो शादी बारात में जहां बहुत ही ज्यादा क्राउड होता है या पार्टीज वगैरह में जहां पे बहुत ही ज्यादा क्राउड होता है, this is indeed a crowd puller fragrance. ये इतनी बीस्ट है ना, आप चलोगे पीछे आपके 2 फीट 3 फीट तक पीछे तक इसका प्रोजेक्शन जाएगा। क्लाउड इसका बहुत ही ज्यादा बड़ा होता है, जो सेंट रिले फ्रेग्रेंस क्रिएट करती है ना, बहुत ही ज्यादा दूर दूर तक इसकी सेंट जाती है। एंड ये इतनी ज्यादा अपीलिंग है ना कि लेडीज को भी बहुत ही ज्यादा पसंद आती है एंड साथ ही साथ मेन को भी ये फ्रेग्रेंस बहुत ज्यादा पसंद आती है। नेचर में बात करूं तो ये फ्रेग्रेंस बहुत ही ज्यादा कैजुअल है, इसलिए मैं इसको रिकमेंड करूंगा या तो पार्टीज में, वेडिंग्स में या कैजुअल गेट टुगेदर टाइप के सेटिंग्स के लिए। ये कभी भी फॉर्मल साइड में नहीं जा सकती है। This is very sweet vanilla and इसमें जो बबल गमी फ्लेवर है ना पेयर का, वो इस फ्रेग्रेंस को चार चांद लगा देता है। So this is my first fragrance जो मैं रिकमेंड करूंगा। मैं बता रहा हूं ना, आप ये लगा के चले जाओ, आप आगे चलोगे, 2 लोग 3 लोग 4 लोग जरूर पलट के नोटिस करेंगे कि कौन सी फ्रेग्रेंस है। एंड इसी के साथ साथ इसी की टक्कर देने वाली एक और फ्रेग्रेंस है, मैं नेक्स्ट बात करने वाला हूं उसी के बारे में। So this is JPG's Ultramale. एक और चीज है, फ्रेग्रेंस डिसकंटिन्यू तो नहीं हुई है बट अब बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो गया इस फ्रेग्रेंस को खोजना। 2 साल से किसी भी आउटलेट, किसी भी रिटेल में देखने को नहीं मिला है। डिस्काउंटर्स पे ग्रे मार्केट में आप खोजोगे तो कहीं बहुत मुश्किल से फ्रेग्रेंस मिल जाए, बट डबल ट्रिपल प्राइस पे सेल आउट हो रही है। सो अगर आपको अल्ट्रामेल मिल रही है तो डेफिनेटली आप एक बार इसको ग्रैब करो। So this is indeed a super cloud puller fragrance and अगर आप बजट में हो तो टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है, आप इसका क्लोन ले सकते हो अफनान का 9 PM। And मैं बता रहा हूं ना, क्या जबरदस्त क्लोन है, इतना क्लोज कॉपी है ना, मतलब मैं अल्ट्रामेल, ये मेरी सिग्नेचर सेंट रह चुकी है 2 साल तक जब मैं स्टडी किया करता था। मैंने जब 9 PM महका ना, हाँ नजदीक से आप महकोगे तो कुछ डिफरेंसेस जरूर हैं, बट ऑन एयर मुझे भी थोड़ा टफ होता है डिफरेंशिएट करना 9 PM को अल्ट्रामेल से। सो डेफिनेटली अगर आप बजट में हो आप डेफिनेटली 9 PM ले सकते हो, उसकी भी परफॉर्मेंस गजब है, 6-7 प्लस आवर्स है 9 PM की परफॉर्मेंस। थोड़ा ओवर स्प्रे करो, प्रोजेक्शन भी बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा। इस फ्रेग्रेंस की परफॉर्मेंस की तो बात ही क्या करना, 3 स्प्रे लगाओ भाई साहब, 6 प्लस आवर्स आराम से, प्रोजेक्शन तो एकदम लाउड है। So this is JPG's Ultramale and मेरी पर्सनल फेवरेट। इससे बहुत सी ज्यादा यादें जुड़ी हुई हैं। So this was my first scent. Next मैं रिकमेंड करने जा रहा हूं जो मैंने आपको बताया JPG की ही लेवल की फ्रेग्रेंस है एंड वो है from the house Versace and it is Versace's Eros. अगर आपके पास VersaceEros है तो आप डेफिनेटली मेरे हर एक वर्ड पे एग्री करोगे, ये फ्रेग्रेंस है क्लबिंग का बादशाह। This is Versace's Eros and चलिए इसको फटाफट से फ्रेग्रेंस की बॉटल बाहर ले आते हैं। So this is how the bottle looks like. देखिए क्या जबरदस्त बॉटल है। बीच में है मेड्यूसा वर्साची का लोगो एंड साइड साइड में आपको आगे पीछे एक बहुत ही ज्यादा इजिप्शियन ओल्ड जो डिजाइन आपको देखने को मिलेगी उस टाइप का डिजाइन देखने को मिलेगा इस फ्रेग्रेंस की बॉटल में। काफी क्लासी बॉटल है। एंड जो मेरे हाथ में है this is very old formulation, 2017-16 का फॉर्मुलेशन है। आप देख सकते हो एकदम येलो दिख रहा है इसका जूस, लिटरली क्या पोटेंट सेंट है। एंड सेंट उफ, जो इसका डीएनए है ना भाई साहब, this is very unique fragrance. इस फ्रेग्रेंस में एक नोट है जो है टोंका बीन, जो इस फ्रेग्रेंस की पहचान है, इस फ्रेग्रेंस का डीएनए है। अल्ट्रामेल का आपको पहचान है bubble gum, completely bubble gum जैसा महकता है। ये है टोंका बीन। मैं कैसे समझाऊं, मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता हूं एक डे टू डे एग्जांपल देके, बट लिटरली मैं बता रहा हूं ना, आप इस फ्रेग्रेंस को आंख बंद करके ब्लाइंडली ले सकते हो। ये जो सेंट है ना, ये जो टोंका बीन है ना, पहले स्निफ में मैं मान नहीं सकता हूं कि किसी को फ्रेग्रेंस नहीं पसंद आएगी। This is super compliment getter fragrance. इस फ्रेग्रेंस की नोट की बात करें तो जब आप इसको इनिशियली महकोगे, शुरू होता है इसमें आपको ग्रीन एप्पल देखने को मिलेगा, साथ ही साथ mint and lemon. Mint and lemon बहुत ही ज्यादा लाइट से हैं, बट आपको ग्रीन एप्पल खुल के महकता हुआ दिखेगा। एंड उसके बाद इस फ्रेग्रेंस की जो मेन पहचान है आपको वो नोट है, इसमें टोंका बीन है, इसमें एम्ब्रोक्सन है, जेरेनियम है। बट जेरेनियम एंड एम्ब्रोक्सन जरा जब आप इस फ्रेग्रेंस को स्प्रे कर दोगे तब धीरे धीरे बाहर आते हैं। Initially green apple, tonka bean, lemon and mint, क्या जबरदस्त कॉम्बिनेशन इस फ्रेग्रेंस का। एंड बेस में आपको मिलेगा जेरेनियम, एम्ब्रोक्सन एंड सीडार। ये फ्रेग्रेंस, ये जो कॉम्बिनेशन है, this is a deadly combination. बहुत स्वीट फ्रेग्रेंस है। एंड जो tonka, green apple and mint जो रोल प्ले करते हैं ना इस फ्रेग्रेंस को, रियल पहचान देते हैं इस फ्रेग्रेंस की। आप इस फ्रेग्रेंस को डेफिनेटली ट्राई करना। अगर आप फुल बॉटल नहीं ले सकते हो तो आप एक बार ट्राई करो कि आप इसका डीकैंट ले लो। कोई क्लोन मुझे अब तक मिला नहीं जो इस फ्रेग्रेंस के क्लोज भी आता है कि मैं आपको क्लोन रिकमेंड कर सकूं, but this is indeed great compliment puller fragrance. Performance इसकी बहुत ही ज्यादा बीस्ट है, I would say 6-7 hours है, प्रोजेक्शन बहुत ज्यादा बीस्ट है। बट हाँ, ये मेरी इस बॉटल के बारे में बात कर रहा हूं, this is 2017 के आसपास की ये बॉटल है। So performance is really very good. अभी लेटेस्ट बैच की जो भी VersaceEros की फ्रेग्रेंसेज हैं, परफॉर्मेंस ज्यादा कम नहीं हुई है, थोड़ा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। एंड साथ ही साथ मैं एक और चीज बोलना चाहूंगा, आप कभी भी फ्रेग्रेंस को बैच कोड या तो ओल्ड बैच नए बैच और लेस परफॉर्मेंस के चक्कर में आप इंजॉय करना मत छोड़ देना, क्योंकि देखिए जाहिर सी बात है, आप जब भी जो जिस जमाने में मैंने फ्रेग्रेंस ली थी उस जमाने में भी इससे ऊपर वाले बैच वाले ज्यादा परफॉर्म करते थे। तो जाहिर सी बात है, आप कभी भी कोई भी फ्रेग्रेंस लोगे उससे पुराना वाला बैच मे भी उससे ज्यादा पोटेंट होगा, बट उसका मतलब नहीं है कि आपका रियल बैच जो आपने करंट बैच लिया है वो अच्छा नहीं है। 1-2 साल बाद जो आप करंट फ्रेग्रेंस ले रहे हो वो भी ओल्ड बैच ही बन जाएगा। सो बैच के पीछे मत भागो, फ्रेग्रेंस को एंजॉय करो आप लोग। बहुत जबरदस्त फ्रेग्रेंस है, कॉम्प्लीमेंट पुलर है। एंड मैं गारंटी दे रहा हूं आप लोग जितने भी लोग इस फ्रेग्रेंस को ट्राई करोगे ना, 100 आउट ऑफ 100 सबको ये फ्रेग्रेंस पसंद आएगी। ऑन एयर जब ये लिंगर होती है ना, fresh green apple mixed with जो टोंका बीन है ना, जो इस फ्रेग्रेंस का डीएनए है, इस फ्रेग्रेंस की जान है, वो जब महकता है ना, literally this is a very unique fragrance. इससे पहले शायद ही किसी ने इस टाइप की फ्रेग्रेंस महकी होगी। बर्गामोट हो गया, या सीट्रस बेस्ड फ्रेग्रेंसेस बहुत कॉमन होती हैं। आप जब भी उनको महकोगे तो कहीं ना कहीं सिमिलैरिटीज आपको दूसरी फ्रेग्रेंसेस से देखने को मिल जाएगी, but this is completely different fragrance. जो इसमें टोंका एंड ग्रीन एप्पल का जो मिक्सचर है ना, आपको इससे पहले कभी भी किसी भी डिओड्रेंट किसी भी फ्रेग्रेंस में आपने कभी नहीं देखा होगा। This is very unique, very appealing fragrance. So this is my number 2 fragrance. So number 3 की बात करते हैं। नंबर 3 <laughs> देखिए रैंकिंग करता हूं मैं, बट मैं सच बताऊं तो मेरे लिए सारी फ्रेग्रेंसेस नंबर 1 पे हैं, बट पहले किसी को दिखाना है बाद में किसी को दिखाना है, इस वजह से मैं 1 2 3 बोलता हूं, बट सारी की सारी they all deserve rank 1। So next fragrance है वो है Azzarowantedbynight. And मैं बता रहा हूं ना, मेरे पास बहुत सी ऐसी फ्रेग्रेंस है ना जिनको मैं पागलों की तरह यूज करता हूं, बट मैं रिव्यू बहुत कम है उन फ्रेग्रेंसों का जो मैंने बनाया अपने यूट्यूब चैनल पे। अब मैं सारी फ्रेग्रेंसेसों का रिव्यू लेके आऊंगा एक एक करके, कोई भी मिस आउट नहीं हो। So this is Azzaro's Wanted by Night and भाई साहब जैसा नाम है ना वांटेड बाय नाइट, आपको वांटेड बना देगी ये बहुत तबाही फ्रेग्रेंस है। सो बॉक्स ऐसा है एंड इसकी बोतल काफी यूनिक है। So this is how the bottle looks like. And मैंने बॉटल निकाली है, मैंने नाक के करीब में बॉटल लेके नहीं आया था एंड मुझे ये फ्रेग्रेंस पागल कर रही है अभी से सच में। This is indeed very crazy fragrance. मैंने इस फ्रेग्रेंस का रिव्यू आज से 3 साल पहले भी अपने चैनल पे बनाया था एंड मैंने उस वक्त भी बोला था कि I feel like I wish I could drink this juice. मुझे मन करता है ना मैं इस बोतल को तोड़ दूं एंड इसके अंदर जो जूस है ना, या तो मैं अपने पूरे बदन पे लगा लूं या तो मैं इसको पी जाऊं। This is so seductive, this is so appealing, this is so fruity. So चलिए फ्रेग्रेंस के बारे में बात करते हैं। So Azzaro Wanted by Night bottle कुछ ऐसी है, यूनिक सी है, जो आपको रिवॉल्वर देखने को मिलेगी, वो उस टाइप का थोड़ा पैटर्न है, बुलेट टाइप का, यूनिक सी बॉटल है काफी। And this is EDP concentration and बहुत जबरदस्त फ्रेग्रेंस है। सो चलिए इस फ्रेग्रेंस के नोट्स के बारे में बात करते हैं। तो इस फ्रेग्रेंस को जब आप सबसे पहले महकोगे ना, आपको बहुत ही जबरदस्त फ्रूटीनेस का पंच देखने को मिलेगा जो आपको बहुत ज्यादा रिफ्रेश कर देगा। अगर आपको मूड भी अपसेट है ना, बहुत ही ज्यादा मूड अपलिफ्टिंग फ्रेग्रेंस है। एक महक में आपका मूड एकदम अपलिफ्ट हो जाएगा। फ्रूटी है, इसमें आपको दालचीनी देखने को मिलेगा, सिनेमन जो लकड़ियां हम लोग स्पाइसेस यूज करते हैं खाना पकाने में, वो दालचीनी है। इसमें मैंडरीन ऑरेंज है, लैवेंडर आपको देखने को मिलेगा, इसमें लेमन देखने को मिलेगा, स्वीट ऑरेंज, जरा लेमन, लैवेंडर, दालचीनी एंड सबसे ज्यादा जो मेन रोल प्ले करता है वो है फ्रूटी पंच, जो मतलब शुरू से मतलब महकते ही ना मन करेगा पी जाओ इसको। बहुत खूबसूरत फ्रेग्रेंस है एंड धीरे धीरे जब ये ड्राई डाउन में जाएगी फ्रूटीनेस साथ ही साथ रहेगा। धीरे धीरे ये मस्की होने लगती है, बहुत जरा सा टोबैको आपको देखने को मिलेगा वनीला के साथ, बट बेस में आने आने के साथ साथ ये जरा वनीला के साइड में ज्यादा चले जाती है। बट हाँ, बेस में जाने से पहले तक ये फ्रेग्रेंस जो जबरदस्त एक सिडक्टिवनेस क्रिएट करती है ना, बहुत तबाही फ्रेग्रेंस है। शॉर्ट में बोलूं ना, बहुत फ्रूटी है, मतलब मैंने इससे जबरदस्त कोई फ्रेग्रेंस नहीं देखी फ्रूटीनेस के मामले में। स्वीट, फ्रूटी, साथ ही साथ सेडक्टिव, मतलब मैं महकता हूं ना तो मुझे मन करता है कि मैं अपने नाक से कभी इस फ्रेग्रेंस की बोतल को दूर लेके नहीं जाऊं। पर्सनल एक्सपीरियंस जरा यूनिक है इस फ्रेग्रेंस के साथ, मन करता है इसको दिन भर महकता रहूं। इसकी जो बोतल की जो जूस है ना, इसको मन करता है मैं पी जाऊं या नहा लूं इस सेंट से। तो this is very complimentgetterfragrance indeed. आप जब इसको लगा के निकलोगे कैजुअल में, शादी में, पार्टीज में, कहीं पे भी जरूर नोटिसिंग में आओगे, लोग पलट के जरूर नोटिस करेंगे। And this is very seductive and appealing fragrance, मतलब लोग इसको कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, पलट के जरूर देखेंगे कि फ्रेग्रेंस कौन सी है जो लगा के बगल से गुजर रहा है। So this is Azzaro Wanted by Night. Performance की बात करें तो 5, 6, 7 आवर्स तक की फ्रेग्रेंस है, बट हाँ 4-5 आवर्स तक जबरदस्त फ्रूटीनेस पंच देखने को मिलेगा। उसके बाद जब ये कंप्लीट ड्राई डाउन में चले जाती है ना, this fragrance become musky, vanilla type जरा हो जाती है, जरा टोबैको टाइप हो जाती है, बट उससे पहले जो रियल मजा है इस फ्रेग्रेंस का फ्रूटीनेस में है। परफॉर्मेंस एंड प्रोजेक्शन की बात करूं, प्रोजेक्शन is good. Starting के 1-2 घंटे तक बहुत ज्यादा अच्छे से प्रोजेक्ट करती है, आप बगल से गुजरोगे एक अच्छा क्लाउड ट्रेल क्रिएट करेगी, लोगों तक अच्छे से रीच करेगी। So this is Azzaro Wanted by Night and ये भी मैं डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा आपको, एक बार जरूर जाना, इस फ्रेग्रेंस को जरूर ट्राई करना। अगर आपने नहीं ट्राई किया, definitely try to grab a decant of this beautiful scent. चाहे Azzaro वांटेड बाय नाइट हो, अल्ट्रामेल हो, अल्ट्रामेल का आप 9 PM भी ले सकते हो, बट जो VersaceEros है, Azzaro वांटेड बाय नाइट है, इनका कोई भी क्लोन आज तक मैंने नहीं देखा जो इनको 10% भी टक्कर दे सके। क्लोन तो 90-80% के होते हैं, 10% भी टक्कर दे सके, ऐसा कोई क्लोन नहीं देखा। ऐसी फ्रेग्रेंस है ना बॉस, मतलब लगा के जाओगे ना लोग मजबूर हो जाएंगे पलट के देखने के लिए कि किसने लगाई है और कौन सी फ्रेग्रेंस लगाई है। So that's it. जाते जाते एक और बोनस टिप दूंगा, last fragrance Versace's Dylan Blue. This is not a complete clubbing शादी टाइप की fragrance, this is very good fragrance. ये आप शादी में भी पहन सकते हो, कैजुअल ओकेजन्स पार्टीज में भी पहन सकते हो, आप इसको ऑफिस में भी पहन सकते हो। This is a very versatile fragrance, आप इसको किसी भी ओकेजन में पहन सकते हो, हर ओकेजन में चल जाएगा। बट मैं इसको अभी भी इस लिस्ट में इसलिए रिकमेंड कर रहा हूं ना कि this is little youthful. के साथ साथ आज का रिव्यू खत्म होता है एंड मैं रिक्वेस्ट करूंगा जाते जाते कि अगर आप नए हो इस चैनल पे तो don't forget to hit the like button and subscribe करना भी नहीं भूलिएगा। एंड अगर आपने इन सारी फ्रेग्रेंसेजों में से कोई भी फ्रेग्रेंस आपके पास है, आपने कभी यूज की है, आप डेफिनेटली बताइएगा कि आपको ये सारी फ्रेग्रेंसेस कैसी लगी एंड क्या आप मेरे पॉइंट्स पे अग्री करते हो या नहीं। एंड इसी के साथ साथ चलते हैं एंड मिलते हैं फिर एक और नई वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, धन्यवाद।